आपको ये उपाय अष्टमी नवमी के भोर में करना है और ध्यान से आपको उस दिन पानी भी ग्रहण नहीं करना है। ये उपाय सुबह ही जितना जल्दी हो उतना जल्दी करना है। ये मैंने सारी सामग्री ले रखी है। मैंने चुनरी लिया है, पान का पत्ता लिया, लौंग, इलायची, पांच हल्दी की गांठ और छह चूड़ी लिया है। आप चूड़ी का डिब्बा भी रख सकते हैं। साथ ही लालकीन कपड़ा पूजा की दुकान पे मिलता है। ये सारी सामग्री को मैंने ले लिया है। ये आपको पंडाल में जहाँ देवी स्थापित, जहाँ देवी का पंडाल लगता है, आपको ये उपाय वहीं करना है। वहाँ की भीड़ की अधिकता के कारण मैं ये उपाय अपने माँ भगवती घर में जो विराजमान है उनके सामने लाल कपड़ा बिछा करके मैया को चुनरी और छह चूड़ी और सिंदूर अर्पित करते हुए और बिंदी अर्पित करते हुए माता को ये सारी सामग्री का आपको पोटली बना लेना है और मा, माता के प्रति दृढ़ श्रद्धा भक्ति विश्वास के साथ ही आपको ये उपाय करना है कि माता रानी आपकी सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करेगी। और साथ ही मैंने पान का पत्ता, इसमें जो है सुपारी मैंने ले रखा है। आपको मीठे पे बतासा मैंने गुड़ अर्पित किया है। साथ ही मैंने लौंग इलायची पाँच पाँच इसमें अर्पित करूंगी। चूँकि मैं भी ये उपाय न अष्टमी के दिन करूंगी, इसलिए मैंने पैकेट को खोला नहीं, आपको बताने के लिए बस मैं ये बता दिखा रही हूँ। साथ ही मैंने पांच हल्दी के गांठ लिया है। आपको ये साथ ही ये सफ़ेद चावल, अरवा चावल, इसको आपको पाँच मुट्ठी, सवा पाव, सवा किलो यथा सामर्थ्य आपके पास जितना हो आप इसमें डाल सकते हैं। साथ ही आपको दक्षिणा के तौर पे ग्यारह रुपया या इक्कीस रुपया, एक सौ एक रुपया जितना आपके पास यथाशक्ति आप इस पोटली में डाल दीजिए। आपको इस पोटली को गांठ में कर कर गांठ बांध करके जहाँ पंडाल में माता स्थापित होती हो तो वहाँ आपको अष्टमी नवमी के सुबह ही करना है। मन में अथाह प्रेम और श्रद्धा के हिसाब से माता के हिसाब माता के सामने प्रार्थना करनी चाहिए। हे माँ जगत, हे जगत को धारण करने वाली, हे जगत का संहार करने वाली, मेरी मनोकामनाओं को पूर्ण करो माता। अपनी मनोकामनाओं का जो है वो सोचिए। और साथ ही आप मैंने आपकी मैंने आपके पूजा में जो मैंने न्यूनता अधिकता की की हो मैया उसको क्षमा करो माँ, मेरी मनोकामना पूर्ण करिए। आपको ये प्रयोग हर साल करना है। माता बहुत ही दयालु होती हैं, उनके दरबार से कोई भी खाली हाथ नहीं लौटता है, ऐसा दृढ़ विश्वास।